तो नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल PK educator में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि यूनिवर्सिटी के जो एग्ज़ाम कैंसिल किए गए हैं तो उनके स्टूडेंट्स को जो प्रमोट किया जाएगा वो किस आधार पर किया जाएगा, फार्मूला क्या होने वाला है। तो आज इस वीडियो में मैं आपको वो फार्मूला बताने वाला हूं कि किस फार्मूले के तहत विद्यार्थियों को जो है अगली क्लास में प्रमोट किया जाएगा, उनको अंक किस फार्मूले पर दिए जाएंगे। तो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो है, तो वीडियो पर अंत तक आप बने रहिएगा। और उससे पहले यदि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो यार रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करिए यूपी स्कॉलरशिप से और university exam से या एजुकेशनल न्यूज़ से जुड़ी किसी भी लेटेस्ट अपडेट के लिए। तो चलिए करते हैं वीडियो को स्टार्ट। तो दोस्तों ये रहा फार्मूला, कई फार्मूले हैं प्रत्येक विषय के। देखिए नंबर बनेंगे प्रमोशन का आधार। सूत्रों के अनुसार प्रथम वर्ष में परीक्षा नहीं हुई है, ऐसे में इस कक्षा के प्रमोशन में दो नियम लागू हो सकते हैं। दो नियम क्या हैं कि पहला, उसके इंटर के अंकों को आधार मानकर उसे द्वितीय वर्ष में प्रमोट कर दिया जाए। और जो दूसरा नियम अगर लग सकता है तो ये कि प्रथम वर्ष में जो पेपर हो चुके हैं उसमें छात्र के नंबर कैसे हैं उसके अनुसार उसके बाकी पेपर में भी नंबर दे दिए जाएं। यानी कि पेपर हो चुके हैं जैसे कुछ विषय के लेकिन मुकम्मल नहीं हुए हैं मुकम्मल तौर पर, यानी पूरे पेपर नहीं हुए, तो उनके आधार पर उनको नंबर दे दिया जाए। या तो फिर पहला फार्मूला अपनाया जाए और इंटर के अंकों को आधार मानकर उसे द्वितीय वर्ष में प्रमोट किया जाए। ठीक है, द्वितीय वर्ष को प्रमोट करने के लिए प्रथम वर्ष के विषयवार नंबर आधार बनेंगे, यानी प्रथम वर्ष के जो भी नंबर होंगे हर विषय के वो अलग अलग उसी विषय के आधार बनेंगे द्वितीय वर्ष के छात्रों के प्रमोशन के लिए। ठीक है, और फाइनल ईयर में प्रथम एवं द्वितीय वर्ष के विषयवार औसत नंबरों को आधार बनाया जा सकता है। यानी मान लीजिए अगर प्रथम ईयर में आपका हिंदी में 80 था फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर 70 है, तो दोनों को औसत अगर निकालें तो 80 70 हो गया 150, 150 का अगर औसत निकाला जाए तो 75 नंबर आपको मिल जाएगा। तो इस तरह से फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर के मार्क्स का औसत निकालकर आपको आधार बनाकर प्रमोट किया जा सकता है। हालांकि औसत नंबरों के बाद छात्रों को इम्प्रूवमेंट या बैक पेपर देने का मौका मिलेगा। देखिए इतना मतलब औसत नंबर आपको मिल जाता है, लेकिन फिर भी आप अगर उन मार्क्स से संतुष्ट नहीं हैं तो इन जो हालांकि औसत नंबर मिलेंगे उसके बाद आपको इम्प्रूवमेंट या बैक पेपर देने का मौका मिलेगा ताकि वे अपने नंबरों को और बेहतर कर सकें। तो दोस्तों ये था फार्मूला। ये फार्मूला अप्लाई हो सकता है फर्स्ट ईयर, सेकेंड ईयर और फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स को प्रमोट करने के लिए। तो जो भी पॉसिबल फार्मूले थे वो इस वीडियो में हमने आपको बताया है। तो उम्मीद करता हूँ यार वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक ज़रूर किया करिए, साथ में इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाना है और साथ में सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब करना भूल नहीं जाना है। उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और कमेंट बॉक्स में मिल जाएगा। तो मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई न्यूज के साथ।